है यहां पर दस भी पास मेल फीमेल फ्रेशर तो चाते हैं यहां पर पक्की सरकारी नौकरी पाना तो यहां पर निकल गई है आप लोगों के लिए भड़ती जी आँट हूँ है Headquarter, Madras, Engineer, Group and Center, Bangalore यहाँ पर आप लोगों के लिए वेकेंसी आउट हुई है पकी सरकारी नौकरी रहने वाली है तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं कौनसी फेकेंसी है कैसे आपको अप्लाइ करना है क्या Age criteria मांगा गया है क्या eligibility criteria मांगा गया है कि आप होने चाहिए है यहाँ पर दसभी पास अगर आप हैं यहाँ पर simple 10th पास तो आप यहाँ पर इस वेकेंसी के लिए अप्लाइ कर सकते हैं desirable में यहाँ पर mention करा गया है कि अगर आप यहाँ पर conservant है gardener की duty में तो यहाँ पर आपको preference दी जाएगी ध्यान रखेगा दोस्तों यह desirable qualification essential नहीं है अगर आप यहाँ पर freshers है तो भी आप यहाँ पर इस वेकेंसी के लिए apply कर सकते हैं level 1 के तहत यहाँ पर आपको salary provide की जाएगी है 18-25 साल तक की यहाँ पर आपकी उमर मांगी गई है अब बात करें next vacancy की वो निकली है बार बर की जिसमें आपकी qualification मांगी गई है दसवी pass और उसी के साथ है desirable में mention है एक साल का experience experience नहीं भी है तो भी आप यहाँ पर इस vacancy के लिए apply कर सकते हैं level 1 के तहत salary provide की जाएगी 18-25 साल तक की आपकी उमर मांगी गई है यहाँ पर आपको age relaxation भी provide किये जाएगे as per government of India rule STSC को 5 साल का OBC को 3 साल का अब बात कर लिए ते ही आपको apply कैसे करना है तो यह करना होगा आपको offline apply application form का link आपको नीचे description में दे दिया जाएगा आपको उसका print out लेना है उसे fill करना है उसके साथ सारी supporting documents attach करने है उनको एक envelope में pack करना है envelope पे आपको mention करना है application for the post of जिस भी post के लिए आप apply कर रहे हैं under civilian direct recruitment फिर वो आपको दोस्तों registered post करने है वो आपको कहाँ पर post करने है वो address हम आपको बता देते हैं आपको वो post करने है the civilian establishment officer civilian recruitment cell headquarter madras engineer group and center bangalore 7 chetti garden post bangalore 560042 यहाँ पर यह आपको दोस्तों register post करने है इस form को fill करने की जो आपकी last date रहेगी वो रहेगी 31 मही 2024 यहाँ दोस्तों 31 मही से पहले-पहले आप यहाँ पर इस vacancy के लिए apply कर दीजिएगा for further notification के लिए website को regularly go through करते रहिएगा यहाँ पर जो आपका selection process रहेगा वो रहेगा written test के थूँ बाकी की जानकारी के लिए advertisement का link आपको नीजे description में दे दिया जाएगा advertisement को आप अपने आप go through ज़रूर करिएगा thank you so much also for watching our videos